जय हो जय हो जय हो मेरे प्यारे बब्बर शेरों और शेरनियों, कैसे आप सब लोग? सब बढ़िया, first class, all is well, बहुत अच्छे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नए टॉपिक को, फ्रिक्शन में ही कनेक्टेड ब्लॉक्स की प्रॉब्लम्स को। ठीक है, कनेक्टेड ब्लॉक की प्रॉब्लम्स कैसे होने वाली हैं, क्या उनको करने का तरीका है, कैसे हम लोग देखेंगे, तो वो सारी चीजें हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे। अभी तक मैं फ्रिक्शन को बहुत ही अच्छे में आपको डिटेल में बता चुका हूं, तो आइए देखते हैं हम लोग कनेक्टेड ब्लॉक्स। देखिए, एक प्रॉब्लम की मदद से समझते हैं, थोड़ा सा आपको समझने में सही रहेगा। Problem, find the minimum force required to push या move the objects as shown below. मतलब कुछ मैं ऑब्जेक्ट्स बता रहा हूं आपको, ब्लॉक्स बता रहा हूं, और वो यहां पे ऐसे दिखाए पड़े हैं। चलिए देखिए, ये रहा पांच केजी और एक है दस केजी, एफ फोर्स यहां पे, सही है। और इनमें इसका म्यू बराबर 0.2 है और इसका म्यू बराबर 0.4 है। अलग-अलग क्यों सर, एक ही तो ग्राउंड है, हो सकता है ना अलग-अलग, क्यों हो सकता है, सोच के चलो कि यार देखो, जैसे अगर आप नोटिस करो तो कोई ऑब्जेक्ट ग्राउंड पे फिसलता है तो कोई स्मूथली चलता है, तो ये कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है किसकी? ये जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है किसकी? Two objects in contact, two surfaces in contact, उन्हीं की तो है, सही बात है। आओ आगे चलते हैं ना। अब देखिए फ्रिक्शन वन, देखो अगर आप इसे इधर पुश कर रहे हो तो इसकी टेंडेंसी फ्रिक्शन की कहां आएगी, इस तरफ फ्रिक्शन वन, और इसकी इस तरफ फ्रिक्शन टू। क्यों? क्योंकि बोथ ऑब्जेक्ट्स या both blocks have a tendency to move together, एक साथ चलने की टेंडेंसी रखते हैं ना ये। Both of these blocks have a tendency to move together, yes और नो? दोनों ही ब्लॉक्स की टेंडेंसी क्या है? एक साथ चलने की। They have a tendency to move together, is it clear? अगर ये दोनों ब्लॉक्स की टेंडेंसी आगे एक साथ चलने की है तो इनका टेंडेंसी को अपोज करने के लिए ये भी ऐसा रहेगा। एफ आर वन की बात कर लो, चलो एफ आर वन फ्रिक्शन वन कितना हो जाएगा? <clears throat> म्यू वन इंटू एन वन, तो ये हो गया म्यू वन, एन वन कितना आ गया? दस केजी का ब्लॉक है भाई, म्यू वन कितना है पहले तो ये रख दो जीरो पॉइंट टू इंटू एन कितना हो जाएगा, देखो ना यहां पे इस पे ऊपर फोर्स लग रहा है एन वन और ये दस केजी है और इसका वेट नीचे है हंड्रेड एन, हंड्रेड न्यूटन। तो भाई ये कितना हो गया? हंड्रेड हो गया, यानी कितना आ गया? बीस न्यूटन आ गया। एफ आर वन इतना निकल के आ रहा है, अच्छी बात है। एफ आर टू कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका <clears throat> mu two times N two. अच्छा इसमें क्या होगा देखो, पांच के जी इस तरफ एन टू और इस तरफ फिफ्टी न्यूटन, अच्छी बात है। म्यू टू की वैल्यू क्या है? जीरो पॉइंट चार, ये कितना हो गया? फिफ्टी, कितना आ गया ये? हम्म, ट्वेंटी न्यूटन। अब एफ मिनिमम कितना हो जाएगा? F R one F R two बराबर चालीस न्यूटन। मिनिमम कितना फोर्स चाहिए इसमें? चालीस न्यूटन का फोर्स चाहिए। बोलो यार यस और नो, इज इट क्लियर? कितना फोर्स मांगता है इसमें? चालीस न्यूटन का फोर्स मांगता है, कम से कम, कम से कम चालीस न्यूटन का। करिए इसे, कॉपी कर लीजिए जल्दी से, डू इट फास्ट, फिर आगे चलते हैं। Do it fast, kindly copy it fast. चलें नेक्स्ट, आइए देखिए, find the acceleration and net force acting on the 3 kg block. अब ये 3 केजी ब्लॉक क्या बीमारी है, कहां पे देखो, यह अरेंजमेंट दिया हुआ है कुछ ब्लॉक्स का। इस तरफ 5 केजी का ब्लॉक है, फिर 3 केजी का ब्लॉक हुआ कनेक्शन में, और लास्टली 2 केजी का ब्लॉक है। सही। इस पे इधर से 200 न्यूटन का फोर्स लगाया जा रहा है। कितना भैया? 200 न्यूटन का फोर्स लगाया जा रहा है, हाँ या ना? अब यहां पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शंस की बात कर लें, म्यू बराबर 0.5, म्यू बराबर 0.4 एंड यहां पे म्यू बराबर 0.2 मान लो। सही है। अब इस पे नेट फोर्स क्या लग रहा है हमें ये निकालना है। अच्छा सवाल है, ट्राई करो जरा इसे, ट्राई करो, मैं तो कराऊंगा ही, ट्राई करो, देखो कैसे करोगे। एक्चुअल में क्या है फोर्स, नॉर्मल रिएक्शन नहीं निकालना आपको, क्या निकालना है ये नेट फोर्स। पॉज कीजिए वीडियो को यहीं पे, ट्राई कीजिए, कराऊं मैं। देखो यहां पे since all the three blocks, तीनों के तीनों blocks will be moving together, ये तीनों के तीनों ब्लॉक्स कैसे मूव करेंगे? एक साथ में, टुगेदर। अगर ये तीनों के तीनों ब्लॉक्स एक साथ में मूव करेंगे तो फिर क्या होगा, ध्यान दो। Therefore F equals to summation of A mass, summation of mass into A, सही है, right, summation of mass into A. अब ये फोर्स तो 200 न्यूटन लग रहा है, तो क्या 200 न्यूटन का 200 न्यूटन इसको घुमा देगा? सवाल तो ये है ना, क्या 200 न्यूटन का 200 न्यूटन इसे घुमा देगा एफ नेट इस पूरे ब्लॉक को? नहीं। कैसे? देखो ये वाला ब्लॉक किधर मूव करने की टेंडेंसी रखता है? इस तरफ, ये वाला भी इस तरफ, ये वाला भी इस तरफ, इस तरफ मतलब, तो फ्रिक्शन कहां लगेगा? इस इस तरफ, F R one, F R two, F R three, ये फ्रिक्शन की डायरेक्शन है। कितना कितना हो गया देखते जाओ ना। एफ आर वन कितना हो गया? F R one mu direct लिखूं, mu one into N one, और म्यू वन कितना है? 0.5, एन वन कितना होगा? 50। सीधे सीधे बता रहा हूं मैं, अब इतना तो निकालना आ गया होगा फ्री बॉडी डायग्राम बना के। 25 न्यूटन, F R two mu two into N two, mu two कितना है 0.4, एन टू कितना है 30, सही। एफ आर टू कितना हो गया ये, आ, चार तीन बारह, बारह न्यूटन। उसी प्रकार से F R three mu three times N three बराबर 0.2 टाइम्स ऑफ 20, एक बटे पांच होता है ना, 4 न्यूटन। चेक कर लो, इतना ही आ रहा है, चेक कर लो, 4 न्यूटन ही आ रहा है, हाँ या ना? नहीं, 4 न्यूटन ही तो आ रहा है, चेक कर लो चाहे से आप, कोई दिक्कत नहीं है। 4 newton is there, yes और नो? देखो ना, पॉइंट टू, दो दूनी चार, खत्म। अब एफ नेट की वैल्यू क्या हो जानी है? अगर हम लोग यहां पे देखें तो ये एफ नेट की वैल्यू हो क्या जाएगी? F minus summation of F R, सारे के सारे फ्रिक्शन। एफ नेट आ कितना गया? एफ कितना है 200 माइनस 25 प्लस 12 प्लस 4, यानी कि 200 माइनस ये कितना हो गया 16, 35 और 6 41, 41, 159 न्यूटन। चेक कर लो, एफ नेट यही चाह रहा है, हाँ या ना? 159 newton. Is it clear? Is it clear? ठीक है। अब एक्सेलरेशन कितना आ गया? F net upon summation of mass, यानी कि 159 ओवर 532, 10 हो गया ये टोटल। एक्सेलरेशन आ गया 15.9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। लॉजिक क्लियर है? इतना आ गया 15.9 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ओके जी, समझ गए? कॉपी करो, फिर हम लोग नेट फोर्स निकालते हैं, फिर हम लोग नेट फोर्स निकालते हैं, then we will calculate net force. ठीक है, आओ चलो आगे बढ़े। अब देखो net force on 3 KG block. अब इसको निकालने का नायाब तरीका ध्यान से देखो, सबका एफबीडी बना रहा हूं एक बार को। 5 केजी, इस पे क्या लगा 200, इधर क्या लगा एफ आर वन, और इसको पुश मिल रहा है एन वन। 3 केजी ब्लॉक इसे पुश कर रहा है, सही बात है, ठीक है। और ये इधर एक्सेलरेट हो रहा है, उसी प्रकार से ये रहा थ्री के जी ब्लॉक, ये इस पे इस तरफ से ये इसे दबा रहा है तो एक्शन रिएक्शन एन वन इस पे भी लग रहा होगा, और टू के जी ब्लॉक इसे एन टू से दबा रहा होगा, इस पे फ्रिक्शन एफ आर टू लग रहा होगा, और ये इधर की तरफ एक्सेलरेट हो रहा है। सही बात है, जिधर एक्सेलरेट हो रहा है उसको पॉजिटिव डायरेक्शन मान सकते हैं, है ना। तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन इस तरफ हो गया। तो नेट फोर्सेस की अगर मैं बात करूं तो कितना हो गया, देखो इधर वाला positive N one minus N two minus F R two बराबर एम ए, हाँ या ना? यही तो है, और क्या है, एफ नेट यही तो है। किस पे, थ्री के जी ब्लॉक पे, यही तो है एफ नेट। तो एफ नेट थ्री के जी ब्लॉक पे कितना आया, ये आ गया mass of three K G block into acceleration 27, 2 इधर 47 न्यूटन। एफ नेट थ्री के जी पे ब्लॉक पे इतना निकल के आ रहा है। सही बात है, कोई दिक्कत नहीं। फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, दो इधर का जुड़ के आगे 27 का कैरी था ना, और डॉट एक लग गया। अब यहां पे होमवर्क निकालना है आपको, होमवर्क दे रहा हूं मैं। Find out the actual values of, ये आसान है, कर पाओगे, N one and N two. ये जो N one N two normal reactions हैं जो ब्लॉक्स एक दूसरे पे लगा रहे हैं, applied by the blocks on one another, ये हमने पता करना है, मतलब आपने पता करना है, ठीक है। Is it clear? हाँ या ना? No problem. चलो कॉपी कर लो, फिर आगे चलते हैं। इंक्लाइंड प्लेन का केस देख लेते हैं। कल वैसे एंगल ऑफ रिपोज में देखा ही था, और देख लेते हैं। चलें आगे, हाँ या ना? देखो, case of an inclined plane. भैया इंक्लाइंड प्लेन का केस देखने जा रहे हैं, देखिए ध्यान से।
ये एंगल क्या है? थीटा। यहां पे क्या है? ब्लॉक। इस ब्लॉक का मास क्या है? एम। सही है। अब यार कुछ एक चीजें यहां पे आप जरा ध्यान से देख लें, समझ में आ जाएगी पूरी गणित। इस तरफ कोई कंपोनेंट होगा इसके वेट का, इस तरफ भी एक कंपोनेंट होगा, और एक नॉर्मल रिएक्शन इस पे इस तरफ लग रहा है, ठीक है। और इसका जो फ्रिक्शन है वो इधर एक्ट कर रहा है, आई सॉरी, फ्रिक्शन जो है वो इस तरफ एक्ट कर रहा होगा। तो ये फोर्सेस हैं जो यहां पे लग रहे हैं। अब मैं इनके नामकरण कर देता हूं थोड़ा सा। ये है नॉर्मल रिएक्शन, ये क्या होगा? mg cos theta, ये क्या हो जाएगा? mg sin theta, और यहां क्या हो जाएगा? Fr, friction. सही बात है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। <clears throat> अच्छा, इनके इनके बीच में जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो है म्यू, म्यू है। अगर ऐसी बात है तो हम लोग यहां पे कैसे करेंगे इसको समझिए जरा। इसमें F R can be written as mu times of N, और अगर एन को बैलेंस करोगे तो एन किसके बराबर है? M G cos of theta के बराबर। तो एफ आर की वैल्यू क्या आ गई? फ्रिक्शन कितना आ गया? Mu times of M G cos theta. कितनी आ गई? Mu times of M G cos theta. सही बात है। आगे बढ़े, क्या आ जाएगा? Mu times of M G cos theta. Logic clear है? लॉजिक क्लियर है। अब देखिए एफ नेट कितना आएगा यहां पे, नेट फोर्स। आपको नहीं लगता ये आ गया फॉरवर्ड डायरेक्शन वाला फोर्स माइनस बैकवर्ड डायरेक्शन वाला फोर्स, यानी कि M G sine theta minus mu M G cos theta. मुझे लगता है एम जी कॉमन खींच दूं तो ये हो गया sine theta minus mu cos theta. बोलो यार, एफ नेट ये आ गया। अगर एफ नेट है तो एफ नेट का एक और फॉर्मूला होता है ऑल्सो, ये भी तो फॉर्म है, तो मैं क्या लिख सकता हूं? एम टाइम्स ऑफ ए बराबर M times of G sine of theta minus cos of theta into mu.
mu cos theta. Logic clear है? अब एक बात देखो, m से m कैंसिल हो जाएगा तो एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा? G sine theta minus mu cos theta. Logic clear है? ये हमारा निकल के आया g sine theta minus mu cos theta, ये एक्सेलरेशन निकल के आ गई। अरे बोलिए, ये एक्सेलरेशन आ गई, कैसे निकाली हमने? नेट फोर्स से निकाली, सही बात है। अब देखिए, ये मान लो इसने टोटल लेंथ एल कवर की, कितनी? L. Let us assume, let us take the block to start from rest. कहां से शुरू हुआ वो? रेस्ट से, and reaches down by covering length L. Length L को कवर करके वो नीचे पहुंच रहा है, ये अज्यूम कर लो, ठीक है। तो एल को कैसे निकालोगे? S is equal to U T plus half A T squared. सही बात है, हाँ या ना? यू तो हो गया कितना? जीरो, तो ये भी खत्म। तो ये हो गया two L by A, two L by A बराबर टी, इसका अंडर रूट। और आप कैसे निकाल सकते हो ए को? ए ये रहा, तो यहां से टाइम भी पूछे तो आप निकाल सकते हो, यू कैन कैलकुलेट। कई बार ऐसा दिया भी है क्वेश्चन, राइट? तो आज के हमारे 20 मिनट यहीं तक किया, बहुत ही डेप्थ डिस्कशन किया हमने, अच्छे से डील किया इस टाइप के क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में हम लोग लास्ट लेक्चर होगा नेक्स्ट, थोड़ा सा हो सकता है 30 मिनट तक भी चला जाए, बट बियर कर लेना उसे, उसमें फ्रिक्शन खत्म करेंगे, ओके, ताकि हम लोग, अ, बैंकिंग ऑफ रोड्स एंड इन सब पे जा सके। Copy it down, copy it down please. चलिए, so I hope it is done. Thank you so very much, bye bye, take care, जय हिंद, लव यू ऑल।